Hi everyone, welcome to Education Point. So हम यहाँ पे जो है क्लास टेंथ की NCERT - History की उसे कवर कर रहे हैं एंड उसका फर्स्ट चैप्टर जो है उसके बारे में हम यहाँ पे पढ़ रहे थे, जिसमें जो है हमारा टॉपिक nationalism जो है वो चल रहा है। तो nationalism जो है वो Europe में किस तरह से राइज होता है वो हम यहाँ पे जो है इस पर्टिकुलर चैप्टर में, चैप्टर नंबर वन में जो है कवर कर रहे हैं। एंड हमने देखा था कि किस तरह से जो नेशनलिस्ट सेंटिमेंट्स है वो अराइज होते हैं Europe में एंड जिसकी वजह से Germany, Italy and then Britain का यहाँ पे यूनिफिकेशन होता है। वो सारी चीज़ें हमने यहाँ पे कवर की थी। सो, आज जो है यहाँ यहाँ पे हमारा जो है लास्ट वीडियो है इस चैप्टर की, राइट। तो ये हमारा जो चैप्टर है चैप्टर नंबर वन क्लास टेन की NCERT का, वो यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा आज, राइट। तो nationalism के साथ साथ यहाँ पे जो है imperialism जो होता है, जिसे हम colonialism भी बोल सकते हैं, वो भी जो है साथ साथ ही चल रहा था, क्योंकि अब जो एक तरह से जो लिबरल मूवमेंट्स होती हैं वो तो ख़त्म हो चुकी थी, उन्हें तो यहाँ पे जो है दबा दिया गया था कई सारी कंट्रीज़ के द्वारा, हमने देखा भी था। एंड वहाँ पे जो है दोबारा से मोनार्की आ जाती है, बट उसके साथ जो है मोनार्की के बाद आने के बाद में जो वो लोग ये समझ चुके थे कि यहाँ पे थोड़ा सा मॉडर्नाइजेशन होना जो है काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो हम ये बोल सकते हैं कि nationalism के साथ साथ यहाँ पे जो imperialism है वो भी कंटिन्यू था। तो जो इम्पीरियलिस्ट हैं, जो कॉलोनियलिस्ट हैं, वो यहाँ पे जो है nationalism का यहाँ पे अब यूज़ करना स्टार्ट कर देते हैं अपनी ही जो है एक तरह से विशेज़ को फुलफिल करने के लिए, नई टेरिटरीज़ को जो है अपने अंडर या फिर अपनी टेरिटरी में जो है इंक्लूड करने के लिए। तो imperialism जो है, चाहे nationalism यहाँ पे स्टार्ट हो चुका था Europe में, तो बट फिर भी जो imperialism है, colonialism है, वो यहाँ पे ख़त्म नहीं होता है। वो यहाँ पे nationalism की जो एक प्योर फॉर्म होती है, देशभक्ति की जो प्योर फॉर्म होती है, वो यहाँ पे राइज हुई थी, बट उसे दबा दिया गया था, उसकी फॉर्म ही यहाँ पे चेंज कर दी गई थी। तो ये जो मोनार्कीज हैं या फिर जो कॉलोनियलिस्ट हैं, ये क्या करते हैं, ये nationalism का यूज़ करते हैं अपने तरीके से, राइट। तो वो चीज़ें जो है आज हम यहाँ पे देखेंगे। सो नाइनटीन सेंचुरी का जो लास्ट पार्ट रहता है, तो हम जैसे कि आपको बता चुकी हूँ कि जो nationalism है, राइट, वो जो है अपनी जो एक्चुअल वाली आइडियलिस्टिक लिबरल डेमोक्रेटिक सेंटिमेंट्स थे, जो कि first half of the century में यहाँ पे स्टार्ट हुए थे, नाइनटीन सेंचुरी के फर्स्ट हाफ में जो स्टार्ट हुए थे, वो अब जो है ख़त्म हो चुके थे। तो but became a narrow creed with the limited ends. तो काफ़ी जो है नैरो माइंडेड लोग जो हैं वो अब इस चीज़ को फॉलो करना स्टार्ट कर देते हैं। मीन इसकी जो आइडियोलॉजी है वो काफ़ी ज़्यादा नैरो माइंडेड जो है वो बन जाती है। सो ड्यूरिंग दिस पीरियड जो नेशनलिस्ट ग्रुप्स थे वो जो है एक दूसरे को एक, एक दूसरे के लिए इंटॉलरेंट हो जाते हैं, एक दूसरे को वो टॉलरेट नहीं कर दे करते हैं एंड इवन वॉर के लिए भी जो है वो यहाँ पे रेडी रहते हैं।
तो जो मेजर European powers थी वो क्या करती हैं कि जो nationalist aspirations होते हैं आम लोगों की Europe में, उन्हें वो टोटली manipulate करते हैं। मेजर एक्चुअल में आज क्योंकि जो गरीब लोग थे उन्हें तो पता नहीं था कि जो है nationalism होता क्या है, तो उसे जो है एक अच्छा एजुकेटेड पर्सन की यहाँ पे ज़रूरत थी जो उन्हें nationalism के बारे में समझा सके, राइट, जो नेशनल सेंटिमेंट्स होते हैं उनके प्रिंसिपल्स के बारे में समझा सके। बट जो European powers हैं वो क्या करती हैं, वो इन nationalist जो एस्पिरेशंस होती हैं इन्हें जो है manipulate करने की वो कोशिश करते हैं एंड गलत चीज़ें जो है उन्हें वो समझाते हैं, राइट। अपने ही इंपीरियलिस्ट aims को जो है फुलफिल करने के लिए जो European powers हैं वो nationalist aspirations का जो मीनिंग होते हैं, जो उसके प्रिंसिपल्स होते हैं, उसे वो चेंज कर लेते हैं। ओके, तो सबसे सीरियस सोर्स जो था यहाँ पे nationalist टेंशन का Europe में जो देखने को मिलता था वो था 1871 के बाद में यहाँ पे जो बाल्कन्स का एरिया है। बाल्कन्स जो है एक ज्योग्राफिकल जो रीजन है, एथनिक वेरिएशन का रीजन है, जिसमें मॉडर्न डे की कई कंट्रीज जो है वो इंक्लूड हैं, जैसे कि रोमानिया हो गया, Bulgaria, Albania, Greece, Macedonia, Croatia, Bosnia, Herzegovina, Slovenia, Serbia, Montenegro, right. तो ये सारा जो एरिया है इसे बाल्कन्स बोला जाता है। ये वाला सारा ही एरिया जो है, राइट, ये सारी कंट्रीज जो है प्रेजेंट डे की जितनी भी कंट्रीज है ये सारी जो है किस में आती हैं, ये बाल्कन्स में आती हैं। ओके, तो यहाँ पे जो है क्योंकि हम देख सकते हैं कि यहाँ पे कई सारे जो है ये छोटे छोटे जो है आ, हम बोल सकते हैं नेशंस हैं, अलग अलग नेशंस हैं यहाँ पे। तो ये था बाल्कन्स का एरिया, पहले ये इकट्ठा ही हुआ करता था। तो यहाँ के जो इनहेबिटेंट्स हैं, राइट, यहाँ के जो इनहेबिटेंट्स हैं इन्हें जो है ब्रॉडली उनके लिए एक नाम रखा गया है, उन्हें जो है स्लैव्स बोला जाता है। बाल्कन्स एरिया के जो एक तरह से इनहेबिटेंट्स हैं, जो यहाँ पे लोग रहते हैं, उन्हें स्लैव्स बोला जाता है। तो पहले यहाँ पे 1871 की अगर बात करें तो ये सारा ही एरिया जो है वो एक ही इंपीरियल पावर के अंडर था या फिर एक ही मोनार्की के अंडर था यहाँ पे। तो ये अब तो ये अलग अलग नेशनल जो नेशन है वो बन चुके हैं प्रेजेंट डे में, बट उस समय में जो है ये एक ही एरिया था, राइट। बट यहाँ पे जो नेशनलिस्ट थे वो सारे रह रहे थे इकट्ठे, बट जो है इनके सेंटिमेंट्स अलग अलग ही थे, वे जो है अलग होना चाहते थे। So a large part of the Balkans was under the control of the Ottoman Empire. तो ये जो बाल्कन का लार्ज पार्ट जो है वो किसके अंडर था, ओटोमन एम्पायर जो थी यहाँ पे उसके अंडर ही था। So the spread of the ideas of the romantic nationalism in the Balkans together with the disintegration of the Ottoman Empire made the region very explosive. तो अब ओटोमन एम्पायर जो है वो तो टूट जाती है यहाँ पे जब, तो उस समय में रोमांटिक nationalism के जो आइडियाज़ है वो बाल्कन्स एरिया में भी जो है फैल जाते हैं। तो यहाँ पे इस nationalism के आइडियाज़ के फैलने की वजह से जो रीजन है वो काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लोजिव बन जाता है, काफ़ी सारी टेंशन यहाँ पे देखने को मिलती हैं, right. So all through the nineteen century Ottoman Empire had sought to strengthen itself through the modernization and internal reforms but with very little success. जब तक यहाँ पे ऑटोमन एम्पायर रहती है वो इस एरिया को जो है एक तरह से स्ट्रेंथन कर स्ट्रेंथन आउट करने की कोशिश करती है, मॉडर्नाइजेशन करने की कोशिश करती है, इंटरनल रिफॉर्म्स भी यहाँ पे लाने की कोशिश करती है, बट जो है लोग इससे बाल्कन्स के लोग जो हैं वो इनके इन रिफॉर्म्स को पसंद नहीं करते हैं, तो ऑटोमन एम्पायर को जो है ज़्यादा सक्सेस यहाँ पे नहीं मिलती है। तो वन बाय वन जितने भी यूरोपियन सब्जेक्ट नेशनलिस्ट थे वो एक दूसरे से ब्रोक अवे हो जाते हैं, टूट जाते हैं फ्रॉम इट्स कंट्रोल एंड अब जो है अलग अलग जो है वो इंडिपेंडेंट हो जाते हैं। जितने भी बाल्कन्स के यहाँ पे जैसे कि अभी अलग बन चुके, जितने भी ये जो सब्जेक्ट्स थे इनके वो जो है अब अलग होने की कोशिश करते हैं एंड अपने आप को जो है इंडिपेंडेंट वो घोषित कर देते हैं। मीन बाल्कन्स का एरिया जो है वो टूट जाता है। मीन जो पहले वो ऑटोमन एम्पायर के अंडर था अब जो है उनके कहने के ये बाहर हो जाता है। सो द बाल्कन पीपल जो थे they base their claims for the independence और the political rights on the nationality, कि वो बोलते कि हमारा जो नेशन है वो अलग है, that is why हम यहाँ पे हमें इंडिपेंडेंस मिलनी चाहिए। एंड वो History का यहाँ पे यूज़ करते हैं ये प्रूव करने के लिए कि एक समय में जो है ये इंडिपेंडेंट नेशंस हुआ करते थे जिसे ऑटोमन एम्पायर ने जो है अपने अंडर जो है इंक्लूड कर लिया था। सो हेंस जो रिबेलियस नेशनैलिटीज़ थी बाल्कन्स में, तो उन्होंने क्या किया था यहाँ पे कि वो स्ट्रगल के थ्रू ही जो है अपनी इंडिपेंडेंस को जो है गेन कर सकते हैं। तो that is why उन्होंने जो है स्ट्रगल्स का यहाँ पे सहारा लिया सो that कि जो है वो इंडिपेंडेंट हो सके। तो जब स्ट्रगल्स यहाँ पे होंगे तो काफ़ी सारी कन्फ्लिक्ट्स यहाँ पे जो है देखने को मिलते हैं, राइट। तो अब जितने भी ये स्लेविक नेशनैलिटीज़ थी बाल्कन्स की वो स्ट्रगल करना स्टार्ट कर देते हैं अपनी आइडेंटिटी एंड इंडिपेंडेंस को डिफाइन करने के लिए। तो जो ये बाल्कन एरिया है वहाँ पे काफ़ी सारे आपको कन्फ्लिक्ट्स देखने को मिलते हैं, राइट। एंड इवन जितने भी ये बाल्कन्स में छोटे छोटे नेशनैलिटीज़ थी, राइट, ये एक दूसरे से जलते भी थे। मीन जो है इनके बीच में यूनिटी तो ऑब्वियसली नहीं थी, ये अलग अलग कंट्री से बिलोंग करती थी एंड एक समय में जो है ओटोमन एम्पायर ने इन्हें अपने कंट्रोल में किया हुआ था। तो ये जो बाल्कन स्टेट्स थे वो एक दूसरे से जलते भी थे, मीन दूसरी जितनी भी नेशनैलिटीज़ थी उनसे ये जलते थे एंड वो ये कोशिश करती थे, एक तरफ तो वो ये चाहते थे कि हमारा खुद का जो एरिया जितना हमारा बनता है जो एक समय में इंडिपेंडेंट हुआ करता था वो, वो तो यहाँ पे इंडिपेंडेंट होना चाहिए, उसके साथ साथ जो है ये दूसरे जो नेशंस हैं उनके एरिया को भी, जो उनकी टेरिटरी को भी जो है वो अपने कंट्रोल में करने की कोशिश करते हैं। ओके, तो अब क्या होता है, यहाँ पे एक बड़ी पावर राइवलरी जो है वो भी देखने को मिलती है। एक तरफ यहाँ पे बाल्कन स्टेट्स है वो तो इंडिपेंडेंट होने की कोशिश कर रहे हैं, तो राइट, एक तो ये हो गया इंडिपेंडेंट होने की ये कोशिश कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ जो है आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कुछ और बड़ी पावर जो है European powers हैं वो भी जो है इसके बीच में कूद जाती हैं, इस कन्फ्लिक्ट के बीच में कूद जाती हैं एंड अपनी जो इम्पीरियलिस्ट उनके जो टेंडेंसीज होती हैं उसे वो फुलफिल करने की कोशिश करती हैं। सो ड्यूरिंग दिस पीरियड यहाँ पे जो है राइवलरी देखने को मिलती है बड़ी European powers के बीच में, व्यापार के लिए एंड कॉलोनीज के लिए and even naval and military might के लिए, तो वो भी जो है इस एरिया में कूद जाती हैं। एक तो यहाँ पे बाल्कन्स नेशन नेशन से जितने भी उनके बीच में कन्फ्लिक्ट चल रहा था, तो ये जो पावर है, ये जो कॉम्प्लिकेशन है वो और भी ज़्यादा यहाँ पे बढ़ जाती है बाल्कन एरिया के, जब दूसरी European powers की पावर भी जो है इसके बीच में कूद जाती हैं, इस कन्फ्लिक्ट के बीच में अपने ही कुछ जो है उनके जो उनके फ़ायदे थे उसके लिए जो है वो यहाँ पे कूद जाती हैं। जैसे अपने व्यापार के लिए अपनी कॉलोनीज़ को बढ़ाने की इच्छा रखते थे वो, या फिर नेवी या फिर मिलिट्री को जो है वो यहाँ पे बढ़ाने की कोशिश जो है कर कर रहे थे, राइट। तो क्या था यहाँ पे हर पावर जैसे कि Russia, Germany, England, Austro Hungary, right, वो क्या कर रहे थे, वो बाल्कन के ऊपर जो है अपना होल्ड करने की, एक तरह से होल्ड मजबूत करने की कोशिश कर रहे थे एंड अपना जो है कंट्रोल जो है वो इस एरिया के ऊपर बढ़ाने की कोशिश कर रहे थे, सो that के बाल्कन एरिया जो है वो उनके पास आ जाए यहाँ पे, जिसकी वजह से क्या होता है यहाँ पे फाइनली फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जो है वो यहाँ पे स्टार्ट हो जाती है, राइट। सो जिससे कि आप देख सकते हो यहाँ पे कि जो बड़ी European पावर हैं वो भी इसके बीच में कूद रही हैं। तो जैसे कि आपको स्टार्टिंग में ही बता चुकी हूँ कि nationalism के साथ साथ यहाँ पे imperialism भी कंटिन्यू था एंड ये जो है जब ये दोनों चीज़ें साथ साथ चलती हैं तो जिसकी वजह से Europe में जो है 1914 में आपको एक बड़ा डिज़ास्टर देखने को मिलता है, काफ़ी सारे कन्फ्लिक्ट्स वहाँ पे देखने को मिलते हैं। Okay, so by the but meanwhile इसी समय में कई और भी कंट्रीज थी वर्ल्ड में जो कि कॉलोनाइज थी European powers के द्वारा नाइनटीन सेंचुरी में, तो वो भी अब कोशिश कर रही थी कि इंपीरियल डोमिनेशन से हम यहाँ पे अपने आप को इंडिपेंडेंट करवाए। तो ये तो होगी Europe की बात हमने जो है की है। उसके साथ साथ यहाँ पे कुछ और भी कंट्रीज थी जैसे अफ्रीका हो गया, राइट, वो भी कॉलोनी थी इनकी, एंड then India हो गया, राइट, ये भी इनकी कॉलोनी थी। तो ये सारी कंट्रीज भी जो है अब कोशिश कर रही थी कि इन इम्पीरियलिस्ट पावर्स में जो ये बड़ी European powers थी जिन्होंने यहाँ पे जैसे ब्रिटिशर्स हो गए, फ्रांस हो गए, राइट, रशिया हो गया, तो इनसे जो है ये अपने आप को इंडिपेंडेंट करवाने की कोशिश कर रहे थे।
सो, ये जो एंटी इंपीरियल मूवमेंट्स थी, मीन जो है इन इंपीरियलिस्ट पावर्स के खिलाफ यहाँ पे जितनी भी मूवमेंट्स चल रही थी वो सारी जो है nationalist थी। मीन जो है वो एक नेशन स्टेट बनाने की ही कोशिश कर रहे थे। मीन जो है एक नेशन स्टेट जो कि यूनिटी के ऊपर यहाँ पे बेस होगी, राइट। इस, इसके ऊपर ही सारी जो है बेस थी जितनी भी एंटी इंपीरियल मूवमेंट्स, अ, मूवमेंट्स थी। And they all struggled to form the independent nation states and were inspired by the sense of collective national unity and forged in confrontation with the imperialism. तो वो जो है इंडिपेंडेंट नेशन स्टेट बनाने की कोशिश कर रहे हैं एंड एक कलेक्टिव नेशनल यूनिटी की सेंस से जो है वो इंस्पायर्ड थे। सो यूरोपियन आइडियाज जो थे nationalism के were now ever replicated for people everywhere develop their own specific variety of the nationalism. तो हर जगह पे यहाँ पे हर कंट्री में, अ, जो है लोगों ने nationalism को अपने अकॉर्डिंग ही जो है उनके आइडियाज़ को चेंज कर लिया था, राइट। मीन उसकी कई सारी वेराइटीज़ हमें अलग-अलग एरियाज़ में देखने को मिलती हैं कि एक्चुअल में nationalism का मीनिंग क्या है, उसके मीनिंग जो है यहाँ पे चेंज होते रहते हैं, उसकी कई सारी वेराइटीज़ हमें यहाँ पे देखने को मिलती हैं। But the idea that society should be organized into a nation state came to be accepted as the natural and the universal. But actual में nationalism का मतलब होता है कि एक नेशन स्टेट बनानी है, independent nation state that is based on the common unity. ये वाला आइडिया जो है इसे सारी ही कंट्रीज यहाँ पे एक्सेप्ट करती हैं एंड ये जो है नेचुरल रहता है एंड ये यूनिवर्सल रहता है, राइट। सो विद दिस हमारा जो चैप्टर नंबर वन है वो कंप्लीट हो चुका है एंड नेक्स्ट वीडियो में अब हम यहाँ पे चैप्टर नंबर टू को स्टार्ट करेंगे जिसमें हम जो है इंडिया में nationalism के बारे में पढ़ेंगे, राइट। किस तरह से यहाँ पे मूवमेंट्स होती हैं, nationalist मूवमेंट्स के बारे में जो है अब हम यहाँ पे पढ़ेंगे सेकंड चैप्टर में। सो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में एंड अगर आपको मेरा कोर्स पसंद आए।